चलिए बाते मत कीजिए अभी नेक्ट लेक्टर हमारा दिल्ली सल्तनत का जो पहला वंश था कि क्या नाम है उसका मामलूक वंश है मामलूक मतलब होता है गुलाम यानी गुलाम वंश है ठीक है आए सौन में यहाँ पर बैठी नड़कियों से मेरा सभी से रिक्वेस्ट है कि इतनी बार बोलने के बाद भी अगर आप चुक नहीं हो रहे हैं तो हम अपना विक्राल रूप धारण कर लेंगे नर्सिंग आउतार में आजाएंगे और उसके बाद तुम्हें दिक्कत हो जाएगी है ना चलिए एक चीज़ आप सभी छातरों को बता दे कि देखे नियू हो सकता है अपरेल में 35,000 उत्तर प्रदेश पुलिस भरती के जो पद है उसकी प्रकरिया शुरू हो सकती है तो जो भी चात्र ध्यान देना तो आसा इंफॉर्मेशन में ध्यान देना कि एक है कौन सा एक पुरुष पक्स है और एक क्या है महिला पक्स है ठीक है मिनिमम उमर कितनी ली जाएगी 18 यहां भी 18 ली जाएगी और मिनिमम कौलिफिकेशन कितनी 12 पास महिला के लिए भी 12 पास और यहां पर पुरुशों के लिए हाइट ली जाएगी 68 सेंटीमीटर और म महिला के लिए हाइट ली जाएगी एक बाओं और सेंटीमीटर में लड़कों के लिए बब्बारी पास और एक रस्थ सेंटीमीटर हैट वहीं महिला के लिए भी 18 वष बार्वी बाँर। Two ko एक बावन सेंटीमीटर हैट देक हम1221 हो सकता है अभी हो सकता है उम्र में छूट दी जाए लेकिन ऐसा कोई प्रावधान भी नहीं है तो अभी आप मांगी चलना है कि 18 से 18 से 22 साल जो बच्चे जर्नल क्रेगरी के है 18-22 साल ठीक है 18-25 साल तक OBC वाले candidate और 18-25 साल तक SC वाले candidate ठीक है ध्यान देना OBC वाले चातरों को 5 वर्ष का 5 वर्ष का आप लोगों को छूट मिलेगी यह है SC वर्ष के चातरों के लिए भी 5 वर्ष का छूट मिल रहा है ठीक है इसलिए हाई होगी क्योंकि कम से कम 5 साल बाज वेकेंसी आ रही है अब 5 साल से लगातार लड़का पढ़ना है इसमें वो लड़का लड़की शामिल होंगे शामिल भी होंगे जो इस साल 18 साल के पूरे हुए है अब प्लस वो भी शामिल होंगे जो आयू छूट लगाएंगे यानि नए चात्र भी रहेंगे और पुराने चात्र भी रहेंगे तो जब पुराने चात्रों के साथ competition लड़ना होता है तो आपको बता दें competition काफी tough हो जाता है यह ध्याम देना लेकिन अगर आप लोग निरंतर पढ़ोगे तैयारी करोगे तो आपके लिए यह exam कोई माइ है यह जो वेकेंसी आ रही है उत्तर प्रदेश पुलिस की इसके बाद में भी हो सकता है दोजार 27 में ही वेकेंसी है लेकिन इसके बाद कोई वेकेंसी नहीं आएगी तो जो भी छात्र अठारा साल का है यह क्राइटेरिया पूरा कर रहा है तैयारी करना शुरू कर दीजे यह है 35,000 पद आ रहे हैं और 35,000 पद में अगर आप अपना नंबर नहीं ले सकते हो तो वहाँ पर कहीं पर भी चुलू पर पानी लीजेगा डूपके मर जाईएगा ठीक है और स्वर्ग से फिर हमारी संप्राइज करियर कड़ी को देखिएगा चलिए दिल्ली सल्तनत की हम और स्थाफ़क है कुतुबदीन एबग थे और कुतुबदीन एबग किसका गुलाम था भाई कुतुबदीन एबग किसका गुलाम था कुतुबदीन एबग किसका गुलाम था मुहमद गौरी का और मुहमद गौरी ने अपने गुलाम जिसका नाम है कुतुबदीन एबग क भारत का सामराज शॉप में चला गया था इसने सरो प्रतम अपनी राज़भानी कहा बनाई थी सरो प्रतम अपनी राज़भानी लाहौर बनाई थी लाहौर के बाद राज़भानी दिल्ली आई थी क्लियर है ओके आपको बताते हैं इसका साशनकाल 1206 से लेकर 1210 तक रहा केवल 4 या 5 साल रहा और इसी के बीच में चाओगन खेलते वक्त कुतुब दिन एवक की मिर्थी हो गए दिया कुतुब दीन एवक ने समझ्ये गाज्यान से कुतुब दीन एवक ने कुतुब मिनार दिली के महरोली में कुतुब मिनार का निर्मान करवाया था लेकिन उसको पूरा करवाने का श्री जाता है लेतृत्मिष्ट को पहले ही पहला जो खंड है वही complete करा पाया था उसके बाद इल्थृत मिश्ने complete कराया था अजमेर में चौवानों के द्वारा जो विद्या मंदिर बनाया गया था संस्क्रित विद्याले उसको तोड़कर वहाँ पर तब जोपड़ा बनाया था और अधाया देन का जोपड़ा किया था एक मस्जिद थी किसके दारा बनाया था कुटब कुटब दीन एक दुआरिए नाम my में मिर्मान को सुआ तैया तक कुटब मिनार को स्टियार कातीने एब मीनार udah. की ये कौन था भाई ये एक सूफी संथा ये क्या था सूफी संथा किसके दरबार में कुतुबदीन एबक की दरबार में कुतुबदीन एबक के बाद राजा कौन बना अराम शाह राजा बना उसके बाद राजा कौन बना इलतुतमिश में बना इलतुतमिश की बेटी कौन थ और आम्षा है है जड कि दूर्पwar record चरि ‫ तो अरही दिन के जूपड़े से जवान करते हैं वक्राश्व सब्स्काइब् अजमेर का अराई दिन का जूपडा है और इस प्रकार से बिल्लिक है और इस पत्तर का इस्तमाल किया गया है Sow अर इस को बनवाया है कुत्व देन एकर प्र दिल का जोप्रा ते किस की पर बनाया दिकता邊 और अगर उपर से इसकी फोटो देखें तो इस प्रकार से दिखता है ठीक है यह एक प्रकार की क्या थी मस्जिद थी ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कुतम मिनार अब एक पर कुतम मिनार में नदर मारते हैं जले देखें क्या बोल रहा है कुतम मिनार इसका निर्मार की पूरा किस ने किया था इर्थतमिश ने ठीक है गुलाम ववंश का वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है इर्थतमिश को क्लियर है ज्यान देना ओके आगे बगते हैं कुछ समय बाद इसकी उपर ही इमारा शतिक रस्त हो गई ठीक है आपको बता दें बहुत सारे जा उपर का जो इमारत थी हो क्या है तूट गई तूटने के बाद फिर दुबारा इसकी मरमत कराई गई कुछ समय बाद इसकी उपर ही इमारा शतिक रस्त हो गई जिसकी मरमत फिरोज शाह तुगलक ने करवाई थी और घूकंप के बाद इसकी कुछ मरमत सिकंदर लोधी भी कराई थी और कुतो म मिनार का नाम सूफी ख्वाजा खुटब 맛이όर कारह के नाम पर रखा गयाता थी sparेद सूफी संथ सूफी संथ ख्वाजा कुतुबदीन बक्तियार काकी के नाम पर तो थोड़ा सा यह important है काफी बार exam में पूछ लेता है exam में पूछ लेता है कि किसकी याद में बनवाया गया था exam में पूछ लेता है कि किसकी याद में बनवाया गया था तो वो सूफी संत है कुटुब दिन भक्तियार काकी और इसी वज़े से इसका नाम बना किया कुटुब मिनार यानि कुटुब कुटुब दिन भक्तियार काकी तिक है उसकी याद में है ना चलिए आगे बढ़ते हैं तो ये देखिया कुछ फोटो है ये फोटो है कुतुम मिनार की ठीक है जो कुतुबदीन एबग था उसने इतना ही खंड बनावा पाया था और उसके बाद इसने जो है इलतुतुमिशने ऊपर तक इसको बनाया और आपको बताते हैं उस समय दिल्ली में भूकम बाते थे तो उपर का हिस्सा वो हिल दूल के शती गरस्त हो गया था नतीजा आगे चलके फिरोशात तुगलक ने इसकी मरमत करवाई और उसके बाद इसने लोधी वह इसके शाशक ने करवाई थी ठीक है अब आपको बता दें इस कुतुम मिनार में जो की इतनी बड़ी इमारत है ये ल लाल बलुवा पत्थर का इस्तमाल किया गया है और लाल बलुवा पत्थर को मंगाया गया था राजस्थान से ठीक है दियान देना ये जो इमारत है ये जो इमारत है इस जहां से शुरू हुई है वहीं से ही वहीं से ही इसका जो पत्थर लगाए गये है पत्थर में पुछ न कुछ लिखा गया है क्या लिखा गया है हमने पता लेकिन इसमें कुछ न कुछ न कश न कंशी जरूर के गई hai और इसके हर खंड में हर खंड में हर खंड में एक दरवाजा है यानि कहीं न कहीं इस कुतुम मिनार में अंदर से उपर जाने के लिए रास्ता रहा होगा इसके हर खंड में एक दरवाजा है यानि उपर जाने के लिए कोई न कोई रास्ता बना रहा होगा फिर आपकको बतादे, देखेए, इस कुटम मिनार के अंदर जाने के लिए कुछ ऐसे दरवाजा टाइप बनाया गया था, वोह भी पत्तरों का ही दिरमार था, आगे चलोके बताएगे कि किसे बनाया, सबसे मेरं बात ये है, कि जैसे ये कुटम मिनार है, कुटम मिनार के दा आज पास से निकाला गया था और मेरट के आज पास से निकाला गया था और दिल्ली में लाया गया और दिल्ली में कुतुम मिनार के दाहिने हाथ में इसको रखा गया अब आप देख लीजिए तुलना कर लीजिए लेखिए यह हमारी विदेशी परेटक और विदेशी परेट देखा हुआ पर वो शेर बैखता था जिसके कितने सिरूंगा करते थे. चार एक पीचे हुआ करता था, हैंनग. यहाँ पर वह इस्तंब बैठा गटा था और जो हमारे भारत का साशन का, प्रसाशन का, भारत का प्रतीक चिन है, हैंनग, अशोक आशोक, पेशन पिष्तंब इसको बोलते हैं, और इसमें चार शेर हुआ करते थे जिसमें तीन ही शेर दिखते हैं और आज ये हमारा प्रशाशनिक चिन है प्लस हमारे जितने भी सैंड पद हैं उसमें ये इस्तमाल भी किया जाता है कई बार पूछा भी जाता है कि हमारा जो भारत का प्रतीक है वो कहां से लिए आ गया है तो अशोक स्थम से लिए गया है वो चार शेर अशोक स्थम से लिए गया है और ये चार शेर का मतलब क्या है कि भारत में ये चारो शेर चारो दिशाओं की निगरानी कर रहे हैं है ना यानि ये एक प्रतीक था कि भारत की निगरानी भारत की निग हो गया है कम से कम दो हजार सवा 2,000 साल हो गए सवा 2,000 साल हो गए इसका कुछ भी नहीं बिगड़ा है यह वैसे ही मजबूत है यानि आप समझ सकते हो कि उस समय की टेकनोलजी थी वो कितनी कारगर थी है ना लोहे का बना हुआ है अब लोहे की इमारत में लोहे की इस इस कि इसमें आज तक कोई जंग नहीं लगा और यह वैसे ही देखिए खुले वातवरण में है अब देखिए कोई भी लोहा खुले वातवरण में रखोगे तो उसका ऑक्सिडेशन हो जाएगा ऑक्सिजन के कंड जुड़ जाएंगे और वह है क्या हो जाएगा रेड गलर का हो तो क्या होगा उसका भार कम होगा कि बढ़ेगा उसका भार बढ़ेगा है ना लाल गहर का दिखता है तो देखिए इसके रंग में कोई परिवर्टन नहीं हुआ यानि उस समय किस प्रकार की इंजरिरिंग का नमूना यह आपको देखने को मिल रहा है यह वह वह अश्तमरा उस समय कुत्व दिन एभग के साशनकाल बें बनी है कितनी उची बिल्डिंग है देखे तुलना कीज़े यह रहे इसकी हैट और इस बिल्डिंग की जो जैमिती है वो कितने बढ़िया आकार से बनी हुई है और जब देखिए कितना तराशा हुआ कार किया गया है कितनी आप देखिए एक एक बलुवा पत्थर को बढ़िया तरीके से काट कर जैमिती के हिसाब से काट कर सेट किया गया है और लाल बलुवा पत्थर का इस्तमाल किया गया है आप जड़ा देखिए कि यहाँ पर घुमावदार आकरती है फिर यहाँ पर कोने वाली आकरती है फिर घ बढ़िया देखे चक्राकार आक्रिती है तो ये एक बढ़िया इंजिनेरिंग और वास्तु कला का एक नमूना है ना कुछ इस प्रकार से आपको नीचे से देखने को मिलेगी ये बहुत बढ़िया सुंदर इमारत तीक हैं आज भी आपको बता दें लोग जाते हैं वहाँ प इस सोचने को मजबूर हो जाओगे आप चलिए आगे बढ़ते हैं अब एक और नमूना देख लेते हैं क्या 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 थी एक मस्जिद थी और दिल्ली में इसका निर्माण 1197 में लगब कराये गया था ठीक हैं अब जड़ा देखिए ये है वो लौस्तंब यहाँ पर मैंन यह कुवल उलिस्लाम यह नहीं यह भी एक मस्जिद थी कुवल उलिस्लाम देखे किस तरीके से बड़े बड़े पत्थरों का इस्तमाल किया गया है जहां पर बड़े पत्थर का इस्तमाल हुआ है वहां बड़े पत्थर किया गया है जहां छोटे का जरुत पड़ी वहां तब ही किया गया है आज की इंजिनिरिंग इस प्रकार की इंजिनिरिंग देखने को नहीं मिलती है कि आज कल कंप्यूटर का जमाना है तो यहां पर थोड़ा सा आपको देखना है कि कुवल इसलाम की जो मस्जीद है उसका निर्मार कुतुबदिन एबग के साशनकाल में ही एक किसी भी सामराज की जब शुरुवात होती है न तो हमारे भारत के सरकारी एक्जाम में वहां से अतरिक प्रश्ट बनते हैं जैसे सिंदु घाटी सब्वेता से प्रश्ट बनना ही बनना है रिगवेलकाल से प्रश्ट बनना ही बनना है दिल्ली सल्तनत में यहां से सब्सक्राइब कर् Engagement है उसके बाद आजादी की लगाई आजादी का अंदोलन से प्राष्ण बन जाता है ना धनि जब भी किसी दॉर की शुरुआत हुई है उस दौर पुरान खु़ार और मालिक और सिपय सालार ठीक है मैं इसमें सबसे ज़्यादा पूछा जाता है लांख भक्ष का मतलब होता है यह अम्यूब का दान देने वाला कौन होता है लाख बक्ष होता है ठीक है आया समझ में लाखों का दान देने वाला कौन होता है लाख बक्ष होता है प्लियर है आया समझ में और ये उपादी किसने धान की दी कुतबदीन एवक ने और भी बाकी उपादी है वो एक्जाम में नहीं पुह ज अपनी उइदारता के कारण वह इतना धान करता था कि समकालीन लेखकों ने उसे लाख वक्ष कि उपाधी धारण करवाई लाखों Алने फे और हांति यूं का पाई बोरे में चड़कर और इष्टिक से इस पाले से उस पाले किया जाता हैं और भी वक्तर इसकी अगला साशक बना वह था आराम यह आठ यह नौ नहीं शाशक बन पाया इसके बाद शाशक को नाया इलतुतमिश और गुलाम वंश की वास्तविक इस्थापना उसे नहीं किया था माना जाता है कि कुतुब दीन एबग का कोई पुत्र नहीं था और अमीरों और सरदारों ने सैनिक विद्रों और जनता का असंतोश कम करने के लिए अराम शाह को गद्दी पर बैठाया गया यह एक कमजोर शाशक था जिसको हटाने के लिए पदायूं के प्रांत शाशक इलतुतमिश को निमंतर भीजा गया और इलतुतमिश ने आठ माह के अराम शाह के साशन को अराम से हटा दिया और अराम से हटाने के बाद अराम साह का शाशन अराम से हटा दिया उसके बाद ख यहां से इल्दुत मिज का जो साशन था वो यहां पर समाफोigns हो चुका है ठीक है, जितना भी आपको कुतुब दिन अभाक के बारे में पढ़ा दिया है आपके डिल्ली सल्तनत में अगर इस से प्रश्ण बनेंगे तो इस से जादा प्रश्ण नहीं बन सकते कि इसके बाद फिर next topic चलाएंगे इसके बाद इरतुत मिश्क को लेके आएँगे उससे शाशन करवाएंगे और इरतुत मिश्क के बाद कई सारे विवाह करवाएंगे फिर इसके बाद इर्दुतमिश के बाद क्या होगा कि रजिय सुल्तान साशक बनने की कोशिश करेगी पर रजिय सुल्तान क्या है एक औरत है महिला है और उस समय ये माना जाय करता था कि महिला मात्र घर चलाने और बच्चे पैदा करने के योग है और किसी योग नहीं है तो तो जब महिला रजिया सुल्तान को शाशक बनाया गया, तो क्या हुआ, कि बहुत सारे लोग विरोध में आ गए, और इजुत मिश्के साशनकाल के जो सुबेदार हुआ करते थे, उन्होंने बोले कि नहीं, हम एक महिला का जो शाशन है, वो नहीं मानेंगे, है ना, इतनी पता दे, उसका रेप करने की भी कोशिश किया गया, कि यह किसी तरीके से गदी में हटे, मातर चार साशन करने के बाद, उसको जबरजस्ती हडाया गया, उसकी शादी हो गई, और शादी होने के बाद, शादी होने के बाद, दुबारा उसमें कोशिश किया कि राजा बन ज तुम्हें मान लोगर दुख हुआ भाई तो तुम मुने रोना सालू कर दो क्या उसका मुझे पता नहीं है मैं फिल में देखता नहीं हूँ एक चीज आपको बता दे आपके पास अगर सरकारी नौकरी है तो हिंदुस्तान में जिस प्रकार का समाज रहता है आपके पास अगर सरकारी नौकरी है तो आप ही शेरशा है आप ही अकबर है ठीक है ध्यान दिजेगा आप ही अमीर खुसरों है एक से एक लड़की वाले ठीक है अगर आप लाकों भी कमा लो तो भी बहुत ज्यादा कम है लड़की का बाप कभी आपको लड़की नहीं देगा और सरकारी नौकरी में आप अगर एक चप्रासी भी बन जाओ तो आपको बताते हैं आपकी बहुत इज़त होगी साग शाथ एकड़म राज़कुमर मिल गए हमारी बिटिया को ताज महल बनाने वाले शाजहां मिल गए ऐसा होता है लेकिन आपको बता दें यह सिर्फ पता है कहां पे होता है यह उस शेत्र में होता है जहां पे लोगों के बीच में जागरूपता कम होती है आप दिल्ली, नोइडा, बैंगलोर जैसे सिटी में चले जाएए सरकारी से ज्यादा प्राइवेट वाले कमाते हैं और सरकारी से ज्यादा प्राइवेट वालों का रुथबा होता है टेंशन फ्ली रहते हैं जितने समय में सरकारी वाला कमाता है उससे कम समय में प्राइव यह चीज हुआ आगे चलके फिर कौन सा वंश आया आगे चलके कौन सा वंश आया आगे चलके खिलजी वंश आया ठीक है उसके बाद तुबलक वंश आया उसके बाद सयद वंश आया उसके बाद लोधी वंश का जो अंतिन साशक था जिसका नामे इबराहिम लोधी इबराहि का युद्धुवा किसके साथ में बाबर के साथ में और आपको उता दें यह जो बाबर था ना बाबर मिश्रित जन जाती था मिश्रित वंश का था और मिश्रित वंश का मतलब इसकी मा कहां की थी तुर्ग की और इसके पिता कहां के थे मंगोल के तो दोनों का मिश्रित जन लोधी को हराया और आपको बदा दे इब्राहिम लोधी नहीं हारता इब्राहिम लोधी नहीं हारता उसको उसके किसी करीबी नहीं धोका दिया और बावर को निमंतर दिया कि आओ लड़ो पंजाब का कोई राजा था मुस्लिमी था और इब्राहिम लोधी का करीबी था उसने बाबर को निमंतर दिया कि भाई इसकी सेना ऐसी है इसकी सेना में इतने जवान है इतने हाती इतने घोड़े इतने रत है आप आओ आक्रमण करो आपको बता दे दोस्त आपका कोई करीबी ही आपके पीछे खंजर लेके घुमता है इसलिए आपका next move क्या होना चाहिए आपका अगला कदम क्या होना चाहिए यह सिर्फ आपके सिवा किसी को पता नहीं होना चाहिए और एक चीज और ध्यान देना जो व्यक्ति आपके दुख में नहीं है जो व्यक्ति आपकी दुख के परिस्तिती में नहीं है उसको कोई अधिकार नहीं है आपके सुख की परिस्तिती हो जाएंगे इसलिए कभी भी कुछ कीजिए खुद के दम पर कीजिए मेहनत कीजिए और खुद के दम पर आपनी क्या कर सकता है मेहनत ही कर सकता है और मेहनत ही आपकी रंग लाईगी इधान दीजेगा और कभी किसी का एहसान देने की जरूत मत कीजिए यह भगवान आपने मनुष्य को इतना सटीक बनाया है कि ये अपने दम पर भी बहुत कुछ कर सकता है प्रियर है इदान दीजेगा जब आप किसी पर निरभर रहते हो तो धोका मिलने के चांसे ज्यादा होते हैं पिर जब धोका मिल जाता है तो चाइनीज वाले बना देते हैं टिक टॉक है ना और फिर जब टिक टॉक चालू हो जाता है तो कई धोका खाए दिल जले चात्र ओ दिल तोड़के हसती हो मेरा ऐसा कुछ फिर गाने बनते हैं आज भी मैं परशान हो गया हूं साड़े तीन साल हो गए है चार साल अकेडमी को होने वाला है लड़कों सुधर जाओ तुम को अकेडमी में पढ़ा रहे हैं तुम दिल जले वारा गाना लगा देते हो तुम लोग हमारा 12 गंटे का पढ़ाई और तुम्हारा एक मिनट का दिल जला पूरा धोस्त हो जाता है क्या दुख है तुम्हारे लड़कों बताओ लड़कों के हम बात निकरते तुम्हा एक बार उसका फोन आजाए कॉला यह क्या मतलब होता है क्यों आजाए फोन नहीं आएगा रिचाज नहीं होगा फिर कैसे करेगी यह बताइए यार हमारे पास उत्तर प्रदेश पुलिस वेकेंसी आ गया आर्मी की आल्रेड़ी तैहरी चल रही है सूपर टेट भी आने वाला है यहां दुख दो आ रहे हैं अपने बताइए सुधर जाओ लेटुत तुम्हारे स्टेटस तुम्हारे नाम के साथ में डाwnलोड करके मैं लगांगो अपने स्टेटस में अब तुम्हें एक चीज बता दूं तुम्हारे स्टेटस देखते होंगे कम से कम महुत खी wonder के 900 घड़ा बालत मत करो दिल जले मत बनो अभी देने बनना है इसमे वनो यह यह जो हमारा सलेवास है इसकी इसकी तैयारी कीजिए इसका दूख कीजिए कि कब खतम होगा सलेवास यह जीज़ रहांगे की चार दिनकी चांदनी और ने रात है तो आई इसे सो घर माँ डाला करो इनकर अविस्टेटस देखे मेरे आख में आसु कि अशायते हैं अरे राधा कितना दुखे रहे इनको है नहीं है चलने तो क्या हो गया है भंद कर तो इन लोगों का दुख देखे मेरे आख में आसु एए अब साग्षाथ गौतम बुद तो भगवान को जर्म लेना चाहिए धर्ती में